दुनिया में सबसे महंगा ब्रीड का डॉग कौन सा है? एर फोर्स विमानों में पाइलेट के हैलमर की कीमत कितनी होती है? और गाइस पोस्ट बाडम हाउस में रखी लाशों से सचमुच में आवाजे आती हैं? ऐसे ही सवालों के जवाब मिलेंगे इस वीडियो में इसलिए गाइस वीडियो को स्किप ज़रा भी मत कीजिएगा सो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं पैगलूरू में रहने वाले सतीश नाम की शक्स ने एक खास नसल का कुता खरीता है जिसकी कीमत लगबस 20 क्रोड रुपए है रिपोर्ट्स के मताबिक सतीश ने कोकेशियन शेफर्ड नाम का प्रीड का कुता खरीता है उस्ट्रेलिया में स्थित ग्रीन लैंड सर्दियों में एक सूखा पार्क होता है जबकि गर्मी और बरसाद के मौसम में ये 10 मिटर गहरी जील बन जाता है एक स्पीकर दवरा बनाई गई अवाज होती है जिससे आपको पता लगता है कि पैसा आ रहा है एरफोर्स के F-35 विमान और इसी परकार के विमानों के पाइलर की हैलमट की कीमत की अगर हम बात करें तो इनकी कीमत 6 करोड रुपए से भी उपर जाती है F-4 मंगोलिया जाती की एक मम्मी को साल 2014 में 10,000 फीड की उचाई पर खोजा गया था इस मम्मी की सबसे हैरान कर देने वली बात ये थी कि इसके पैने हुए जूते आज के एड़िडास स्पोर्ट स्चूर्स की तरह दिखाई देते थे F-3 एक विग्यानिक रिपोर्ट के अनुसार मुनिश्य के दो तीम बीनों के बाद इसनान करने की अविशकता होती है रोज इसनान करने से चिड़चड़ापन और तवचा सूखी हो जाती है F-2 पोस्ट माटम हाउस में रखी लाशों से कभी-कभी आवाजे भी आती है ऐसा डैक बोड़ी से निकलने वाली गैसों के कारण होता है ये आवाज किसी चीख के जैसी लगती है F-1 कोलो हिल्स भारत की सबसे खतरनक सडकों में से एक है जिसमें 70 से अधिक मोड हैं ये तमिल नाडू में स्थित है इन में से आपको कौन सा फैक्ट पसंद आया हमें कॉमेट करके जिरूर से बताईएगा अगर आपको वीडियो ची लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जूर से कर दीजेगा अब मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में